Good morning friends. Good morning friends. So welcome to this exam oriented comprehensive revision batch of CA Foundation Mathematics. Okay, तो जो लोग भी ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं, ऑफलाइन है, ऑफलाइन कुछ स्टूडेंट्स हैं जो ऑनलाइन बहुत सारे स्टूडेंट्स अटेंड करना चाहते हैं, जो लोग बहुत सारे जो बाद में देखना चाहते हैं रिकॉर्डेड लेक्चर्स, उन सब के लिए मैं कुछ पाँच मिनट में इंस्ट्रक्शन देता हूँ एंड वी विल कंटिन्यू। ठीक है, सो ये जो अपने नोट्स है अराउंड 400 पेजेस के नोट्स है कॉम्प्रिहेंसिव रिवीजन, तो इसे आपको शायद ये नोट्स का साइज देखते ही समझा रहेगा कि ये कोई सिर्फ मामूली रिवीजन नहीं है कि जहाँ पे हम कुछ तो टाइम पास करेंगे, चार फॉर्मूला बताएँगे, जोर से चार बार चिल्लाएँगे और बोलेंगे रिवीजन हो जाएगा, ऐसा नहीं है। Okay, this completes right everything, this will complete everything from CA foundation mathematics. आपका ये पूरा का पूरा रिवीजन लेगा। ठीक है बच्चों, तो अब सब नंबर वन सवाल ये रहेगा कि सर आपको ये, हमें ये नोट्स कहाँ मिलेंगे? तो ऑब्वियसली ये नोट्स आपके साथ ऑलरेडी आपके टेलीग्राम ग्रुप में शेयर्ड है। ठीक है, ये नोट्स, ओके, कलर थोड़ा अलग रहेगा बट जो भी कुछ है आपके पास यही नोट्स है। आप समझ रहे हो, आपके पास या तो रेड कलर रहेगा या ब्लू कलर रहेगा, whatever it is, okay, but आपके पास ये नोट्स शेयर्ड है, इसका प्रिंट आउट लेके आपने ये रिवीजन अटेंड करना चाहिए। एंड अभी अगर कोई ये लेक्चर अटेंड कर रहा है जो बोल रहा है कि सर मेरे पास ये नोट्स नहीं है, तो मुझे लगता है कि आपने नोट्स के साथ ही रिवाइज करना चाहिए, क्योंकि मैथ्स जो है वो कभी पढ़ के कंप्लीट नहीं होता है, मैथ्स सॉल्व करके कंप्लीट होता है। Everyone knows it, correct और नॉट? क्योंकि अगर किसी ने दिया हुआ सोल्यूशन है, अपन पढ़ रहे तो अपने को तो यही लगेगा कि ये बहुत सिंपल है और ये अपने को आ जाएगा, करेक्ट और नॉट? बट जब सॉल्व करने बैठेंगे तब मे भी आपको समझेगा कि आप कितना सॉल्व कर सकते हो, आप कितने पानी में हो, करेक्ट है? तो without wasting much of the time, okay, मैं देखो ये बैच के फीचर्स आधा घंटा एक्सप्लेन करके आपका आधा घंटा वेस्ट भी नहीं करना चाहता, समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं? ओके, हम लोग डायरेक्टली काम की बात करेंगे। ओके, अराउंड थर्टी थर्टी फाइव आवर्स में हम कोशिश, थर्टी, थर्टी, थर्टी लेक्चर्स में, मतलब अराउंड फिफ्टी आवर्स में हम कोशिश करेंगे कि ये बैच कंप्लीट हो जाए। हम लोग without this we will keep it as a no nonsense thing, समझ रहे हैं? हम सीधा सीधा मैथ्स की बात करेंगे, चलेगा बच्चों? तो ये जो भी अभी अटेंड कर रहे हैं, अभी लाइव अटेंड कर रहे हैं, रिकॉर्डेड लेक्चर देख रहे हैं, without wasting much of their time हम लोग सीधा सीधा CA foundation maths रिवाइज करेंगे बच्चों। तो CA foundation ऑब्वियसली नाम है मैथमेटिक्स, स्टैटिस्टिक्स एंड एलआर, चालीस चालीस एंड बीस मार्क रहते हैं, सबको पता है, करेक्ट है? मैथ्स चालीस मार्क, स्टैट चालीस mark and LR twenty marks. तो वेदर दिस कवर्स एवरीथिंग, तो अगर आप इंडेक्स देखोगे तो ही आपको समझेगा। एंड ये पूरे हैंड रिटन नोट्स है। अभी इसके आगे का पार्ट, ये जहां पे मैंने क्वेश्चंस दिए हुए हैं, अब इसके आंसर्स हमें यहाँ पे साथ में लिखना है ताकि आपके लिए एक बहुत ज्यादा वैल्यू एडेड रहेगा। तो जो जिन लोगों ने नोट्स का प्रिंट आउट रेडी रखा है, मैंने आपके टेलीग्राम ग्रुप पे मैसेज क्लियरली लिखा था कि keep the print out of this ready, ठीक है। तो एंड जो लोग ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं, मैं कुछ इंस्ट्रक्शंस आपके लिए बता दूं मेरे भाई, ओके। मैं जानता हूं कि आपको बहुत शौक है वो कमेंट करने का कि सर एग्जाम के पहले अभी राइट, मेरा कुछ भी नहीं हुआ है तो अब मैं ये बैच करूँ क्या? ओके, वो साढ़े आठ बजे आते यहाँ पे नहीं रहेगा, बट सात बजे क्वेश्चन जरूर करेगा कि सर मैं करूँ क्या। तो अगर आपका कुछ नहीं हुआ है, ओके, तो अगर आप ये बैच अटेंड करोगे तो बहुत ज्यादा फायदा हो सकता है। कोई अब तुरंत बोलेगा कि सर मुझे कुछ भी नहीं आता, इसके पहले मैंने रेगुलर लेक्चर ही नहीं किया है, तो भी मैं करूँ क्या? तो भी करोगे तो कुछ फायदा हो सकता है, मैं इसका कुछ गारंटी नहीं दे सकता, बट डेफिनेटली नुकसान नहीं होगा। आप समझ रहे हो क्या? बहुत एक पास होने का एक अच्छा खासा प्रोबेबिलिटी क्रिएट हो जाएगा अगर आप ये अटेंड करोगे तो। तो बाकी आपके सारे क्वेश्चन जो रहते हैं ना, सर मेरे पेट में दर्द है सर, अब मैं क्या करूँ सर, ओके मेरा सर ऐसा ही हो रहा है सर, कैसे करूँ सर, मेरी जिंदगी में प्रॉब्लम्स ही है सर, मैं सॉल्व करूँ, तो मुझे नहीं लगता कि I am the right person to solve it, मैं I am the right person only for mathematics. तो सिर्फ अपन मैथ्स पे काम करेंगे, जिंदगी के प्रॉब्लम बाकी भी प्रोफेसर है उनको पूछ लेना, चलेगा ना? बाकी जो भी कुछ है उनको पूछ लेना, या आजू बाजू में कोई लोग रहेंगे तो उनको मिलके पूछ लेना जिंदगी के प्रॉब्लम, सर मुझे कैसे तो भी होता है, मुझे डिप्रेशन आता है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, सर मैं CA करूँ क्या, सर मैं सीएफए करूँ क्या, सर मैं कूदूँ क्या यहाँ से, सर मैं दोपहर में खाना खाऊं क्या, ओके क्या खाऊं सर, राइट, पेट बिगड़ा तो क्या करूँ सर, कैसे करूँ सर, वो आप बाद में कर लेना मेरे भाई। अब हम सिर्फ यहाँ पे मैथ्स पे फोकस करेंगे, चलेगा बच्चों? तो विदाउट, अब मैं ये जो पांच दस मिनट टाइम स्पेंड किया वो भी एक्चुअली ज्यादा था, आप समझ रहे हो क्या? हम सिर्फ एंड सिर्फ मैथ्स की बात करेंगे because this is comprehensive revision, we will try to cover everything. ये बैच अटेंड करके आपको मजा आ जाएगा मैथ्स के हद तक, ये मैं आपको गारंटी दे सकता हूं। बाकी आपका दूसरा कोई आपको मजा चाहिए तो आप ये प्लीज अभी ये वीडियो बंद कर दो, खत्म कर दो कहानी, समझ रहा है कि बच्चों? अगर आप कुछ दूसरे एक्सपेक्टेशंस रखे ये बैच अटेंड कर रहे हो तो, समझ रहा है? अगर सिर्फ आपको सिर्फ एंड सिर्फ पढ़ाई करना है तो कंटिन्यू करो, चलेगा बच्चों? यस, चलो फिर तो पहले ही पेज पे मैंने आपको यहां पे इंडेक्स दिया हुआ है, अगर आप देख रहे हो तो, ओके। तो ये इंडेक्स में, ओके, ये इंडेक्स में ratio, proportion, logs, indices, time value of money, AP, GP, inequalities and equations, permutations, combinations, set functions, relations. अगर आप देख रहे हो तो दिस इज योर मैथमेटिक्स। उसके बाद में स्टैटिस्टिक्स दिख रहा है क्या आपको? Statistical description of data, measures of central tendency and dispersion, correlation and regression, probability, theoretical distribution, then derivatives is again from mathematics, then logical reasoning and index number from statistics. तो दिस कवर्स एवरीथिंग। अब अभी आपको लगेगा कि सर यहाँ पे तो सिर्फ 14 नंबर्स ही है, हमारे वहां पास तो 18 चैप्टर्स है, तो आपको शायद समझता होगा नंबर क्यों नहीं मैच हो रहा है, क्यों नहीं मैच हो रहा है? क्योंकि मैंने डायरेक्ट एल आर ऐसे लिखा है यहाँ पे, लॉजिकल रीजनिंग, उसके अंदर 4 चैप्टर्स है ना, लेकिन करेक्ट और नॉट, तो वो 4 चैप्टर्स है, मतलब और 3 ऐड करो, यहाँ पे एक नंबर आया तो 15, 16, 17 वो हो गया, यस और नो? उसके बाद में अगर आप यहाँ पे देखेंगे फोर्थ, तो क्या है वो? इनइक्वालिटीज एंड इक्वेशंस। तो इनइक्वालिटीज एंड इक्वेशंस ये दो अलग चैप्टर्स है icai के एंगल से। ओके, तो वो एक नंबर ऐड करो, तो ये 14 नंबर्स है यहाँ पे एंड प्लस 4 आप कर दो तो 18 हो जाएगा ना। तो देर आर 18 चैप्टर्स देन, करेक्ट है? 8 चैप्टर मैथ्स के, 6 चैप्टर स्टैट के एंड 4 चैप्टर एलआर के। तो 8 प्लस 6 प्लस 4, राइट, टोटल 18 इज आवर सिलेबस। ठीक है बच्चों, तो ये 18 चैप्टर्स है। तो पहला चैप्टर है अपना ratio, proportion, logs and indices. तो चलो करें स्टार्ट फिर। ओके, तो ये बैच का पैटर्न ये है कि ये जो मेरे पास नोट्स है इसी का सॉफ्ट कॉपी मैंने आपको टेलीग्राम ग्रुप पे प्रोवाइड किया है। ओके, टेलीग्राम ग्रुप अगर पे अगर आपको जाने की इच्छा नहीं है, कोई बोल रहा है कि नहीं सर मुझे वो पता ही नहीं है, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं ये नोट्स डाल देता हूं। हेमंत, ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये नोट्स डाल दो आप टेलीग्राम से लेके, ठीक है। तो ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन से भी आप फाइल डाउनलोड कर लो, उसका प्रिंट आउट ले लो, बेटर रहेगा आपके लिए। आप समझ रहे हो बच्चों? आपको लगेगा नहीं सर उधर रेड कलर है इधर ब्लू कलर है, तो मुझे नहीं लगता कलर से कोई फर्क पड़ने वाला है, ठीक है ना बच्चों। तो जो भी कुछ है वही इसी नोट्स का प्रिंट आउट आपको दिया होगा, थोड़ा लाइन वाइन इधर उधर रह सकता है। आप समझ रहे हो क्या? कंटेंट एग्जैक्टली यही है। चलेगा बच्चों? तो चलो, व्हाट इज रेशो, पहला चैप्टर अपन स्टार्ट करेंगे आज, ratio, proportion, logs and indices. जो लोगों के पास प्रिंट आउट है लगे तो आप ये पेज नंबर भी लिख देना, ratio, proportion, logs, indices, page number 2, <clears throat> time value of money page number 31 पे है, AP and GP page number 55। जिनके पास नोटबुक है उनको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है, फिर आप आज के दिन आप, आप देख लो, बस आराम कर लो, ठीक है। बाकी जिनके पास है नोट्स ये आपको कंप्लीट करना है। एंड ये देखो बच्चों, <clears throat> ये जो लेट्स से 400 पेजेस के नोट्स है, ये आपके पास अगर रेडी है एंड अगर आप ये कंप्लीट करते हो एग्जाम के पहले, ओके, मैं आपको लिख के दे सकता हूं कि तुम फेल हो ही नहीं सकते, तुम फेल हो ही नहीं सकते। अक्रॉस इंडिया लोग मैथ्स से डरते हैं, बट हम मैथ्स को सबसे बड़ा स्कोरिंग सब्जेक्ट बना सकते हैं पढ़ के, नौटंकी करके नहीं। क्या करके? पढ़ के, एक्चुअल में पढ़ के अपन इसको इजी बना सकते हैं। सर मैं इसको इजी कैसे बनाऊं, इसके बारे में रोज सोच के कुछ भी नहीं होता है, करेक्ट और नॉट? सर मैं इसको इजी कैसे बनाऊं, क्या करूं सर, कुछ तो ट्रिक बनाओ, बताओ सर, ट्रिक बताओ सर, बोल के नहीं रहा है सर, ये करो, कुछ करेगा कुछ भी नहीं, बट वो क्या करते बैठेगा सर, राइट, बहुत ही कैसे तो भी हो रहा है सर, बहुत ही कुछ तो फीलिंग आ रहा है सर, कुछ तो वाइब्स आ रहे हैं सर, राइट, इंडिया ऑस्ट्रेलिया में क्या होगा सर, है कि नहीं सर, वर्ल्ड कप देखा क्या सर, ये, ये कैटेगरी है इन लोगों को CA बनना है बाद में। तो तुम लोग भाई कमेंट करते बैठो, और मैं एक बहुत क्लियर इंस्ट्रक्शन दे रहा हूं इसके बाद में हो सकता है कि इसके बाद में मैं कि इसके बाद में मैं यूट्यूब पे कमेंट पे कम फोकस करूं एंड पढ़ाने पे ज्यादा फोकस करूं, क्योंकि मुझे भी आपके साथ साथ में ये सॉल्व करना है, समझ रहा है। मेरे पास कोई सोल्यूशन नहीं है, कुछ नहीं है, ओके, मैं भी आप पे डिपेंडेंट हूं कैलकुलेशन के लिए, तो आपको यहां पे पार्टिसिपेटिव रहना पड़ेगा।
This covers everything. इसमें कैलकुलेटर ट्रिक्स है, इसमें मैथ्स का हर एक कंसेप्ट है जो आपकी icai स्टडी मटेरियल में है, वो हर कंसेप्ट इनफैक्ट उससे ज्यादा है कुछ यहाँ पे। आप समझ रहे हो क्या? Everything is covered in this notes itself. Everything I am saying, everything is covered in this notes itself. तो चलो स्टार्ट करें बच्चों। यस, स्टार्ट करें क्या बच्चों? यस हेमंत, चलो फिर व्हाट इज रेशो? क्या है एक रेशो बताओ। रेशो मतलब क्या होता है? तो ratio is a fraction. And आपको पहले लेक्चर में ही समझ में आ जाएगा कि पहले दो, एक दो लेक्चर में समझ में आ जाएगा कि हम इस बैच में एग्जैक्टली करने क्या वाले। तुम अगर मेरे साथ रहोगे तो आपका बहुत फायदा होगा। समझ रहा है क्या बच्चों? तो रेशो क्या होता है? रेशो बोलो। Ratio is a fraction. Ratio is a fraction used for, used for what बोलो? कंपैरिजन। कंपैरिजन ऑफ व्हाट बोलो? टू और मोर क्वांटिटीज। अब कुछ लोगों को तुरंत यहां पे क्वेश्चन आएगा कि सर बट ये लिख के हमारा क्या फायदा होगा सर, हमारा प-, जो एग्जाम है वो तो एमसीक्यू है। तो आपको नहीं लगता कि ये सेंटेंस में से कोई एक आधा वर्ड मिसिंग रहेगा, कुछ का समझ रहे हैं ना, कुछ पार्ट मिसिंग रहेगा, that can become a multiple choice question. तो ratio is a fraction used for comparison of two और more quantities, two और मोर क्वांटिटीज। बट इसमें दो चीजें हैं, वो है पहला which are of, which are of same type, which are of बोलो सेम टाइप या सेम काइंड। मतलब मेरा एज किसी का एज का कंपैरिजन होगा, मेरा इनकम किसी का इनकम का कंपैरिजन होगा। बट बताओ मेरा इनकम एंड किसी के एज का रेशियो होता है क्या? एक का वेट एंड दूसरे का हाइट, करेक्ट, का इसका रेशियो होता है क्या? 70 किलोग्राम्स इज टू 85 इंचेस, ऐसा कुछ देखा है क्या आपने कभी? नहीं। 70 इज टू 85 बोला तो 70 का जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है वही 85 का भी चाहिए। समझ में आ रहा है क्या आपको ये? भले ही जो भी यूनिट ऑफ मेजरमेंट है बट दोनों का सेम चाहिए, करेक्ट और नॉट? तो ratio is a fraction used for comparison of two और more quantities which are of same type. And सामने मैं लिख रहा हूं दूसरा point, express in the same unit of measurement, expressed in the बोलो बच्चों same unit of measurement, expressed in, expressed in बोलो same unit of measurement, express in same unit of measurement. Ratio is a fraction used for comparison of two or more quantities which are of same type expressed in the same unit of measurement. Next, find the simplest form of 3.50 is to 8.75. Okay, तो जनरली रेशियो जो होता है वो सिंपलेस्ट फॉर्म एक्सप्रेस किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर एक रेशियो है A is to B, क्या है? A is to B, which is equal to 1.50 is to 2.50. तो instead of 1.50 is to 2.50, कोई स्टूडेंट बोलेगा कि नहीं सर एक काम करो, इसे, इसको 3 is to 5 बोलो। इसको क्या बोलो?
दोनों को 2 से मल्टीप्लाई किया, 1.50 को 2 से मल्टीप्लाई किया, क्या आया? 3। 2.50 को 2 से मल्टीप्लाई किया, क्या आया? 5। तो this can be three to five. But जब मैं 1.50 इज टू 2.50 बोला था, वो क्या गलत था क्या? वो भी उसका ही फॉर्म है, but generally ratio is written in the simplest form. तो find the simplest form of 3.50 is to 8.75। तो 2 मिनट के लिए मान लो कि ये 3.50 डिवाइडेड बाय 8.75 ऐसे लिखा मैंने। अच्छा, मैं रेशो को दोनों टर्म को अगर मैं 100 से मल्टीप्लाई किया तो can I write it as 350 divided by 875? Can I write it as 350 divide by 875? And एक काम, अभी ये उसका सिंपलेस्ट फॉर्म है क्या फिर? नहीं, तो आपको दिख रहा है कि दोनों को 5 से या 25 से डिवाइड हो सकता है। Written in its simplest form, generally ratio is written in its, बोलो मेरे भाई, सिंपलेस्ट फॉर्म। रेशो उसके सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखा जाता है। समझ रहा है क्या? यस और नो? अच्छा बताओ, यहाँ पे मैं और एक लिख रहा हूँ, simplest form of, simplest form of 10 is to 45 is क्या रहेगा तुम्हें बताओ? 2 is to 9। Do you agree? 2 is to 9। कैसे? दोनों को 5 से डिवाइड कर दिया, 2 is to 9। Simplest form of 10 is to 45 is, बोलो, 2 is to 9। Is that clear my friends? Yes और नो? कोई भी रेशो बताया गया तो उसका simplest form you can express और not. Next, five is to seven can also be written as, अब सुनो ध्यान से, सब लोग अच्छे से ध्यान दो, मुझे बताओ फाइव इज टू सेवन को can I write it as 5 divide by 7? Yes और no? Can I write it as, let us say 50 is to 70? आप एग्री करते हो क्या बताओ? Can I write it as 50 is to 70? Can I write it as 10 is to 14? क्या किया मैंने, दोनों को 2 से मल्टीप्लाई किया। Can I write it as 15 is to 21? 5 is to 7 दोनों को 3 से मल्टीप्लाई किया। यस और no? Can I write it as 25 is to 35? 5 is to 7 दोनों को किससे मल्टीप्लाई किया? 5 से। Can I write it as 5 square is to 7 square? नहीं। 5 स्क्वायर इज टू 7 स्क्वायर मतलब क्या हुआ? 5 को 5 से ही मल्टीप्लाई हुआ एंड 7 को 7 से मल्टीप्लाई हुआ, मतलब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को दो अलग अलग टर्म से मल्टीप्लाई हुआ। वो अलग रेशियो है जिसको हम डुप्लीकेट रेशियो बोलते हैं। समझा या नहीं? दोनों का स्क्वायर कर दिया ये तो फिर रेशियो तो चेंज हो जाएगा ना मेरे भाई, वो अलग रेशियो बन जाएगा। तो इसका मतलब हुआ मैंने रेशियो के सारे टर्म्स को मैंने एक ही नंबर से मल्टीप्लाई किया तो रेशियो का मीनिंग चेंज नहीं होता है, सिर्फ उसका फॉर्म चेंज होता है, सिर्फ उसका फॉर्म चेंज होता है। But generally ratio is written in the simplest form. अच्छा, can I write it as five M is to seven M? लिख सकता हूँ क्या मैं यहाँ पे?
Five m is to seven m, but provided बोलो where m is not zero. M क्या नहीं होना चाहिए बोलो? जीरो। इसका मतलब हुआ, can I say my friends, all the terms of the ratio can be multiplied और divided by same non zero number, by same बोलो non zero number. Can this also be written as five by eight is to seven by eight? ऐसे लिख सकता हूं क्या मैं? फाइव इज टू सेवन को मैं five by eight is to seven by eight ऐसे लिख सकता हूं क्या मैं? दोनों को किससे मल्टीप्लाई डिवाइड किया बोलो? एट से, मतलब दोनों टर्म्स को वन बाई एट से मल्टीप्लाई किया, ऐसे बोल सकते हो आप? यस और no? Can five to seven be also written as point five zero is to zero point seven zero? Yes, दोनों को, दोनों को टेन से डिवाइड किया, फाइव को भी एंड सेवन को भी टेन से डिवाइड किया, समझा क्या? तो ये पॉइंट मैंने क्यों लिया है, समझा क्या? इससे आपको क्या पॉइंट समझ रहा है? All the terms of the ratio can be multiplied or divided by same non-zero number. All the terms of the ratio can be multiplied or divided by same non-zero number. Okay, चलो बच्चों, अब मैंने यहां पे एक क्वेश्चन दिया हुआ है जिससे आपको बहुत कंसेप्ट क्लियर होगा आपका। फाइव टू सेवन एक रेशियो दिया है, समझ रहा है आपको ये? और आपको पूछा कि इसका डुप्लीकेट रेशियो क्या है, तो डुप्लीकेट रेशियो क्या होता है बताओ? डुप्लीकेट रेशियो मतलब दोनों टर्म के स्क्वायर। तो आप बताइए इसका डुप्लीकेट रेशियो आएगा twenty five is to, but please understand five is to seven is not equal to twenty five is to forty nine, समझ रहे हैं ना? ये दोनों क्या इक्वल टू है क्या? नहीं, ये उसका डुप्लीकेट रेशियो है जो फाइव टू सेवन से अलग है। तो फाइव टू सेवन का डुप्लीकेट रेशियो क्या है बोलो? Twenty five is to forty nine. समझता है क्या मतलब? फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई हुआ एंड सेवन को सेवन से मल्टीप्लाई हुआ, मतलब एंटीसीडेंट एंड कॉन्सिक्वेंट को अलग अलग नंबर से मल्टीप्लाई हुआ है ना, तो it's not a same ratio, it's a duplicate ratio. तो what is the duplicate ratio five to seven बोलो? Twenty five is to forty nine. What is the triplicate ratio of eight is to three? Triplicate मतलब क्या होता है? दोनों का क्यूब। तो एट का क्यूब क्या आता है बच्चों? फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व, एंड थ्री का क्यूब क्या आता है? Twenty seven. Very good. तो रेशियो ऑफ क्यूब्स मतलब triplicate ratio. Inverse ratio of eleven is to nineteen क्या आंसर है? Nineteen is to eleven. Very good. Sub duplicate ratio इसका, हाँ बोलो क्या आता है? Eight is to twenty five. Sub duplicate मतलब क्या होता है? Ratio of square roots, ratio of square root. And sub triplicate ratio, हाँ बोलो क्या आएगा? Five is to three, five is to three. Sub triplicate मतलब क्या? Ratio of cube roots, ratio of cube roots. I hope you are understanding this. तो डुप्लीकेट मतलब क्या? स्क्वायर्स। ट्रिप्लिकेट मतलब क्या? क्यूब्स। इनवर्स मतलब क्या? Position of antecedent consequent interchange हो जाएगा। सब डुप्लीकेट मतलब स्क्वायर रूट, सब ट्रिप्लिकेट मतलब क्यूब रूट। समझ रहे हैं ना बच्चों? आपको अभी ये इसमें ये एक्सपेक्टेड नहीं है ना कि मैं दो एक घंटा दो घंटे सिखाऊं। आपको शायद पता रहेगा कि मैंने रेगुलर बैच में मैं लेक्चर नंबर वन में यहां तक भी आया नहीं रहेगा।
रेगुलर बैच में। व्हाट इज रेशियो मैंने एक घंटा बताया रहेगा, है या नहीं? डुप्लीकेट रेशियो को तक पहुँचते पहुँचते तो पहला लेक्चर के एंड में आए रहेंगे हम लोग, है या नहीं? तो बट मैं यहाँ पे सारे के सारे पॉइंट्स कवर करूँगा, पूरा का पूरा आपको सिलेबस कवर करूँगा, एंड वो भी सिर्फ ओवरव्यू नहीं, समझ रहा है क्या? मैं आपको ऊपर ऊपर से देख के नहीं, सारे टाइप के क्वेश्चंस लूँगा, मैं बोल रहा हूँ सारे टाइप के क्वेश्चंस लूँगा। आपको एक चैप्टर के अंदर ही समझ में आ जाएगा कि भाई तुमने रेगुलर बैच में ऐसा कुछ भी नहीं सीखा कि जो इसमें नहीं है। ओनली थिंग इज दैट वो बहुत ज्यादा डिटेल में सीखा है, राइट और नो? बट जो भी सीखा है सारे के सारे पॉइंट्स में मैं कवर यहाँ पे करूँगा। समझ में आ रहा है क्या? रेगुलर बैच अपनी जगह पे है, इसका एडवांटेज अपनी जगह पे, समझ रहा है क्या? चलो, five to seven can also be written as, यहाँ पे वापस लिखा है उन्होंने, five to seven can also be written as, tell me can I say it is five M is to seven M, where, हाँ बोलो, m is not zero. Can I say this is five K is to seven K, where, हाँ बोलो, k is not zero. तो इससे मैं एक ऐसा टर्म लिख सकता हूँ क्या बताओ, जो मैं लिख रहा हूँ वो सही है क्या? All the terms, all the terms of the ratio can be multiplied, all the terms of the ratio can be multiplied or divided, can be multiplied or divided by same, बोलो आगे, non-zero number. All the terms of the ratio can be multiplied or divided by same non-zero number. And ऐसा करने से वो रेशियो को कोई चेंज नहीं होगा, वो सिर्फ रेशियो का फॉर्म चेंज होगा। क्या चेंज होगा रेशियो का? फॉर्म। करेक्ट और not? All the terms of the ratio can be multiplied or divided by same non-zero number. Yes or no? Okay. Next, three is to nine is, is to, uh, three is to eight is to nine is to eleven. अब बताओ यहाँ पे दो से ज्यादा टर्म्स इन्वॉल्व है, तो इस रेशियो को हम बोलते हैं कंटिन्यूड रेशियो। क्या बोलते हैं इसको? तो क्या ना से यहाँ पे मैं और एक यहाँ पे लिख दूँ क्या, ratio of three और more terms, ratio of three और more terms is known as, दो या दो से ज्यादा टर्म का रेशियो रहेगा तो इज नोन एज, क्या बोलते हैं उसको हम लोग, ratio of three और मोर टर्म्स इज नोन एज, बोलो मेरे भाई, continued ratio. Ratio of three और more terms is known as continued ratio.
सही है बच्चों? Ratio of three or more terms is known as continued ratio. Okay, अब आपको दिखेगा कि मैंने यहाँ पे कुछ पेज पे ना ऐसे माय नोट्स बोल के लिखा हुआ है, समझ रहा है क्या, एंड ब्लैंक पेज छोड़ा है। मैं यहाँ पे और कुछ क्वेश्चन भी दे सकता हूँ आपको, बट यहाँ पे हम लोग कोशिश, अभी मैं ऑल वैरायटी ऑलरेडी इसमें कवर कर चुका हूँ, तो मैंने ये जगह आपके लिए छोड़ी है, समझ रहा है क्या। अगर आपको कुछ लगता है कि मुझे इसके बाद में रिवीजन के लिए और कुछ लिख के रखना है वहां पे, तो आप लिख के रखो बाद में, ताकि आपको ही डे बिफोर एग्जाम में वो काम में आएगा। चलेगा बच्चों? तो जहां जहां पे मैंने माई नोट्स लिया है, ओके, वो आप खुद वहां पे आपको जो लगता है कि मुझे ये पॉइंट याद नहीं रहता है, मैं ये मिस्टेक करता हूं, तो आप लिखो, ताकि day before exam maybe you can refer your own notes. चलेगा बच्चों? Yes. Next, ratio of three or more terms is known as, बताओ और एक बार आंसर बोलो, कंटिन्यूड रेशियो। कहना से हमने अभी लिखा था ये, ratio of three or more terms is known as, बोलो कंटिन्यूड रेशियो। सही है, सही है। नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखा है बोलो, रेशियो इज यूनिट फ्री। तो कहना है से ratio all quantities, all quantities of a ratio, of a ratio can have unit of measurement. All the quantities of a ratio can have unit of measurement, but ratio is unit free. But ratio is unit free. आपको समझा क्या इसका मीनिंग? समझो मैंने मेरा बोल दिया मेरा एज 40 इयर्स है, ये लड़की का एज 15 इयर्स है, तो हम दोनों का एज का रेशियो 40 इज टू 15 है। आप 40 इयर्स इज टू 15 इयर्स ऐसा बोलना जरूरी है क्या? नहीं। क्या है रेशियो बोलो? 40 is to 15, which can also be written as, हाँ बोलो, 8 is to 3, which can also be written as, but जब मैं बोल रहा हूं 8 is to 3, इसके अंदर यूनिट ऑफ मेजरमेंट है क्या? नहीं। बट मैं जब रेशियो बता रहा हूं तो रेशियो को यूनिट ऑफ मेजरमेंट की जरूरत नहीं है। तो ratio can be express without unit of measurement. But उसमें से एक क्वांटिटी जो है, समझो ये लड़की पूछ रही है सर आपका एज क्या है, आपका इनकम क्या है, ओके, मैं बोल रहा हूं बेटा मेरा इनकम है 6, ओके, वो बोलेगी क्या 6, 6 लैक्स, 6 करोड़, 6 मिलियंस, क्या 6 है, पूछेगी कि नहीं? बट समझो मैं बोल दिया कि मेरा इनकम इस टू ये लड़की का इनकम का रेशियो टू इस टू नाइन है, तो आपको यूनिट ऑफ मेजरमेंट की जरूरत नहीं है। टू इस टू नाइन है मतलब मेरा 2 लाख है तो उसका 9 लाख है, मेरा 2 करोड़ है तो उसका 9 करोड़ है। समझा क्या आपको? ये यूनिट ऑफ मेजरमेंट की जरूरत नहीं है, समझा क्या? तो ratio can be express without unit of measurement, ratio can be express without unit of measurement, but quantity जो रहते रेशियो के अंदर जो क्वांटिटीज रहते हैं वो क्वांटिटी को यूनिट ऑफ मेजरमेंट होता है। तो ratio can be express without unit of measurement. तो all the ratios are unit free, all the ratios are बोलो unit free. Okay, first term of the ratio को क्या बोला जाता है? एंटीसीडेंट। लिखो First term of the ratio is known as antecedent, second term of the ratio is known as consequent. First term of the ratio is known as antecedent, second term of the ratio is known as consequent. समझा क्या बच्चों? नेक्स्ट, अब, अब देखो बच्चों, ये भी एमसीक्यू है ना, नहीं है या नहीं है? First term of the ratio is antecedent, second term is consequent. Find the ratio of 3 gr-, kilograms is to 35,000 grams. अब बताओ, इसमें पहला क्वांटिटी एंड दूसरा क्वांटिटी को यूनिट ऑफ मेजरमेंट लिखा है, ओके, बट हम उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में लाएँगे अभी। ध्यान दे रहे हो क्या? अब बताओ, 3 किलोग्राम एंड 35,000 ग्राम को मैं थ्री टू थर्टी फाइव थाउजेंड ऐसे लिख सकता हूँ क्या डायरेक्टली? <clears throat> नहीं, क्योंकि इसका यूनिट ऑफ मेजरमेंट अलग है। तो अब बताओ, पहला क्वांटिटी 3 किलोग्राम मतलब can I से it is 3000 grams, and दूसरा क्या है बोलो, 35,000 ग्राम्स। तो अब बताओ इन दोनों का ratio, can I write the ratio as three is to thirty five? Can I write as three is to thirty five is the ratio? Yes और नो? पहले तो मैंने यूनिट ऑफ मेजरमेंट सेम कर दिया दोनों का, एंड फिर सिंपलेस्ट फॉर्म लाया, three is to thirty five is the ratio. I hope you are getting my friends. Three is to thirty five is the simplest form of the ratio. अब बताओ, A is to B can also be written as A K is to B K. Do you agree on this? कुछ थोड़ा बात कर सकते हो आप बच्चों? Can it be written as A K is to B K? Can it be written as A by K is to B by K? Provided K is not zero. Order of the terms in a ratio is important. मतलब ऑब्वियसली समझो एक ratio P is to Q है, कोई बोला कि नहीं सर इसको Q is to P, P लिख दो, तो ऐसा चल सकता है क्या? नहीं। ऐसा ही तुम्हारा मूड आया इसलिए ऑर्डर चेंज नहीं हो सकता। Order is important, order is important. Okay, next, find the simplest form of 2 1/3 and 3 2/3। अच्छा बताओ, 2 1/3 इज 2, हाँ बोलो क्या है? 3 2/3। Do you agree my friends? अच्छा ये जो लिखा है वही सिंपलेस्ट फॉर्म है या सिंप्लीफाई करना पड़ेगा? करना पड़ेगा। तो अब बताओ 2 1/3 मतलब क्या होता है? 3 2 जा 6 प्लस 1 कितना? 7। तो is it seven by three is two, हाँ बोलो इलेवन बाई थ्री। अच्छा ये उसका सिंपलेस्ट फॉर्म है क्या फिर? नहीं, एक काम करेंगे दोनों टर्म्स को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, तो 3 से मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा बोलो? सेवन इज टू इलेवन। अच्छा ये उसका सिंपलेस्ट फॉर्म है क्या? ऑब्वियसली है, इसको और सिंप्लीफाई नहीं हो सकता, तो seven is to eleven is the simplest form. समझा क्या आपको ये? Next, in the ratio A is to B, in the ratio क्या बोलो? A is to B, if A is equal to B, in the ratio A is to B, क्या बोल रहा है? If A is greater than B, पहला क्या है? A is, then A is to B is called as, क्या बोलते हैं इसको बोलो? रेशियो ऑफ ग्रेटर इनइक्वालिटी। इसको क्या बोला जाता है? Ratio of greater inequality. Next, if A is less than B, उसको क्या बोला जाता है?
Ratio of lesser inequality. उसको क्या बोला जाता है? Ratio of lesser inequality. And if A is equal to B, उसको बोला जाता है रेशो ऑफ इक्वालिटी। उसको क्या बोला जाता है? Ratio of equality. If A is equal to B, इसका मतलब हुआ if antecedent is greater than consequent, it is a ratio of greater inequality. If antecedent is less than consequent, it is a ratio of lesser inequality. If antecedent is equal to consequent, it's a ratio of equality. It is a ratio of equality. I hope you are get, understanding my friends. Yes or no? Okay. Ratio exists only when two or more quantities of बोलो same kind. Same kind मतलब same type. मतलब there cannot be a ratio of age and height. There cannot be a ratio of income and weight. Correct है? जो भी है, right? एक का weight दूसरे का weight, एक का ये income दूसरे का income, एक का height दूसरे का भी height, एक का weight दूसरे का भी weight, एक सिटी का टेम्परेचर दूसरे सिटी का टेम्परेचर, बट दोनों अगेन सेल्सियस में एक्सप्लेन किया गया है। समझ रहा है या नहीं? Something like that. Are you getting? Ratio should be of बोलो two or more quantities of same type. And बाद में दूसरा कंडीशन क्या है? Express in the same unit of measurement. मतलब उसके जो क्वांटिटीज है उसको यूनिट ऑफ मेजरमेंट होता है, बट रेशियो को यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं होता है। Ratio is unit free. Ratio is unit free. Next, find the simplest form of, क्या है बोलो ये? One by three is to one by eight is to one by ten. इसका सिंपलेस्ट फॉर्म। ओके, अब बताओ ये जो दिया हुआ है ये तो फ्रैक्शन है ना बच्चों, यस और नो? अगर इंटीजर्स आएँगे तो थोड़ा बेटर समझेगा ना अपने को रेशियो। तो अब मुझे बताओ थ्री, एट एंड टेन तीनों का मल्टीपल के लिस्ट में, तीनों का एलसीएम, एक काम करते, ध्यान दे रहे हो क्या आप? टेन, एट एंड थ्री तीनों का प्रोडक्ट किया तो टू फोर्टी आएगा। एक काम करो, तीनों टर्म को 240 से मल्टीप्लाई करो, तीनों को 240 से मल्टीप्लाई करो, तो 240 इंटू वन बाई थ्री क्या आएगा? 80। 240 इंटू वन बाई एट क्या आएगा? 30। 240 इंटू वन बाई टेन क्या आएगा? 24 है या नहीं बच्चों? तो tell me, is it 80 is to 30 is to 24? समझा क्या मेरे भाई? रेशियो तो चेंज नहीं होगा ना। तो बोलो 15 इंटू थ्री बाई फाइव कितना था? 9। 15 into two by three ten. 15 into eight by five twenty four. तो nine is to ten is to twenty four is the simplest form of this ratio. Nine is to ten is to twenty four is the simplest form. समझ रहा है क्या बच्चों? यस और no? Next, ratios are unit free. Do you agree on this sentence? Ratios are unit free मतलब रेशियो कैन बी एक्सप्रेस, लिखो लगे तो नीचे, ratio can be express without unit of measurement.
Ratio can be express without unit of measurement, but उसमें जो क्वांटिटीज रहेंगे वो यूनिट ऑफ मेजरमेंट के साथ लिखे जाएँगे, बट रेशो को कोई यूनिट नहीं होता है। Ratio is unit free, ratio is unit free. Quantities can be express with unit of measurement, okay, but ratio is unit free. सही है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन 19 दिख रहा है क्या आपको ये? एंड आपको ऑनेस्टली सबको एक बार ऑनलाइन वालों को भी बता दूँ मेरे भाई, ओके, ये सब कुछ जो है वो आपके रिवीजन के लिए चल रहा है। समझ में आ रहा है क्या? ये बैच लेना या ये कंप्लीट करना कोई मेरा ऑब्लिगेशन नहीं है। मैं आपको 200 घंटे से ज्यादा रेगुलर बैच पढ़ा चुका हूं, समझ रहा है क्या? उसमें हर एक पॉइंट आपको यहाँ पे तो आधा मैं प्रिंट करके दिया है, वहाँ पे मैंने हर एक पॉइंट आपको खुद लिख के दिया है, आपको याद रहेगा ये। पांच दो सौ पेजेस के नोटबुक मैंने खुद क्लास में भरवाया आपसे, इतना क्लास में प्रैक्टिस करवाया, करेक्ट। उसके बाद में मैं आपके लिए रिवीजन ले रहा हूं। इसमें वापस वो कमेंट करके वो फालतू का कुछ तो बड़बड़ बड़बड़ बड़ करके आपका टाइम वेस्ट मत करो, ओके। मैं ये क्यों बोलता हूं? क्योंकि मुझे टाइम की वैल्यू है कुछ, समझ रहा है बच्चों ये? Are you getting? Particular specially I am talking for online students, समझ रहा है? जो है भाई, अगर तुम्हें टाइम पास करना है करके बैठो, और एंटरटेनमेंट के बहुत सारे सोर्सेस है यार, है कि नहीं? ये लेक्चर के अंडर एंटरटेनमेंट ढूंढ रहे हो मतलब, समझ रहा है ना? आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस? गलत जगह पे गलत चीज ढूंढ रहे हो ना तुम, है या नहीं? एंटरटेनमेंट के बाकी सोर्सेस है, है कि नहीं? चलो अब 19 point, A is to B क्या है आप मुझे बताओ? Two is to three, B is to C दिया हुआ है four is to seven, and C is to D भी दिया हुआ है। और आपको क्वेश्चन पूछा है find A is to B is to C is to D. तो आप बताओ उन्होंने क्या दिया है पहले तो बताओ मुझे। ए इज टू बी कितना है वो? Two is to three. B is to C क्या है बताओ? Four is to seven, and C is to D क्या है? अच्छा मुझे बताओ, पहले सिर्फ आप A is to B and B is to C देखो और मुझे बताओ उन दोनों में कोई ऐसा टर्म है क्या जो दोनों में है? बी। तो बी ए पहले रेशो में क्या है? 3, एंड दूसरे रेशो में क्या है? 4। एंड अगर ये दोनों सेम हो गया तो अपना काम हो सकता है ना फिर। तो कैसे सेम करूँ मैं इसको बोलो? पहले रेशो को दोनों टर्म को मैं 4 से मल्टीप्लाई करता हूँ तो क्या आएगा ये बोलो? एट इज टू ट्वेल्व। यहाँ पे दोनों रेशो को 3 से मल्टीप्लाई करो तो क्या आएगा? ट्वेल्व इज टू ट्वेंटी वन। तो दोनों जगह पे बी की जगह 12 आया ना फिर अभी। तो अब आप अब मुझे बताओ उसके बाद A is to B is to C क्या आएगा फिर? हाँ बोलो, eight is to twelve is to twenty one, eight is to twelve is to, अब बताओ eight is to twelve is to twenty one A is to B is to C है। एंड आप मुझे बताओ बी इज टू सी क्या था मेरे भाई? बी इज टू सी बोलो एट इज टू वन था ना, sorry C is to D क्या था? Eight is to one, C is to D eight is to one था कि नहीं? तो अब मुझे बताओ ये A is to B is to C में and C is to D में दोनों में कॉमन क्या है? सी। एक जगह 21 है, एक जगह 8 है, तो एक जहाँ पे 21 है उधर सारे टर्म को 8 से मल्टीप्लाई करो। किससे? 8 से। हाँ, तो यहाँ पे 8 से मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा ये बोलो? 64 is to 96 is to 168। नहीं, गलत है क्या? 8 से मल्टीप्लाई किया सबको, बाप रे, समझ रहा है क्या भाई? 8 से मल्टीप्लाई किया and C is to D में यहाँ पे दोनों टर्म को 21 से मल्टीप्लाई करो, तो 21 से मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा ये बोलो? 168 इज टू 21, सही है। अब बताओ A is to B is to C में सी की जगह क्या है? 168, and C is to D में सी की जगह क्या है? 168, सेम आया कि नहीं हो? देयरफॉर बोलो A is to B is to C is to D क्या आएगा? हाँ बोलो, 64 is to 96 is to 168 is to 21, सही है क्या? अच्छा ये A is to B is to C is to D आया, राइट। अब बताओ find A is to D पूछ रहा है, find B is to D पूछ रहा है, ये कोई बड़े क्वेश्चन है क्या अभी? तो बोलो A is to D का क्या आंसर है, जल्दी बताओ। A is to D का बोलो 64 is to 21, और क्या पूछा है बोलो? B is to D, तो बोलो B is to D क्या है? 96 is to 21। Can I say it is 32 is to 7? Can I say it is 32 is to 7? किससे डिवाइड किया दोनों को? 3 से। Is it 32 is to 7? Yes. तो अगर आपको A is to B is to C is to D find करने आए तो बाकी तो कोई भी आंसर दे ही पाओगे ना आप लोग। कैसे किया ये प्रोसीजर समझा क्या आपको? ये दोनों रेशो में कॉमन टर्म कौन सा था वो देखा एंड उसको हमने सेम नंबर में कन्वर्ट कर दिया एंड उसमें रूल यूज किया all the terms of the ratio can be multiplied और divided by same non zero numbers. Yes और नो? चलो next, if quantity increases और decreases in the ratio, right, in A is to B, हो सकता है कुछ लोगों का जो पहले का एक नोट्स आपको मेरे, मेरे से फॉरवर्ड हुआ था उसमें कुछ प-, पे पॉइंट्स मिसिंग थे, इसमें से कुछ 18 26, आप सिर्फ यहाँ पे ध्यान दो बाद में, ठीक है। मैं आज वापस एक बार ये सब नोट्स फॉरवर्ड कर देता हूँ आपके टेलीग्राम ग्रुप पे, उसमें सब आ जाएगा, समझ रहा है क्या? सिर्फ एक पेज मिसिंग था उसमें से, only one page, okay, don't worry about that. Twentieth point, if quantity increases और decreases in the ratio of A is to B, then आपके पास एक फॉर्मूला है new quantity is equal to, याद है क्या आपको? New quantity is equal to क्या होता है? Old quantity into multiplying ratio, and multiplying ratio is the ratio. सही है बच्चों? तो बोलो ओल्ड पॉपुलेशन क्या था? एक्स इंटू मल्टीप्लाइंग रेशियो क्या रहेगा?
Q by P. तो आंसर क्या रहेगा बोलो? Q X by P, Q X by P. समझा क्या? यहां पे क्लियरली मैंने लिखा है where multiplying ratio is equal to reciprocal of given ratio, और you can say it is the, बोलो, inverse ratio of given ratio. It is the inverse ratio of, बोलो मेरे भाई, given ratio, inverse ratio of given ratio. तो न्यू पॉपुलेशन समझा बच्चों आपको? Old population into multiplying ratio, old population into multiplying ratio. मैं आपको क्यों बोल रहा हूं ये नोट्स का आपके पास प्रिंट आउट होना चाहिए, आपने खुद लिखा हुआ चाहिए, क्योंकि आपको जो वन डे बिफोर एग्जाम रहता है ना, वन डे बिफोर एग्जाम, उसमें मेरे ख्याल से वन डे बिफोर एग्जाम आप वापस यूट्यूब के सामने नहीं होना चाहिए। वन डे बिफोर एग्जाम आपके सामने, क्योंकि यूट्यूब के सामने आओगे तो क्या होगा, वो सामने वाला आदमी उसके हिसाब से बताएगा कि आ, आपको क्या याद है क्या नहीं है। बट हो सकता है कि आपको कुछ चैप्टर बहुत अच्छे से किए हुए हैं, कुछ आपके वीक एरियाज है, वो आपके लिए स्पेसिफिक रहेगा ना यार। यस, और वो टीचर तो जनरल बताते रहेगा ना कि भाई वो टीचर रेशो के बारे में आधा घंटा बताएगा, जबकि हो सकता है कि आप में से कोई बोलेगा नहीं सर ये चैप्टर मैं पूरा रट चुका हूं, मुझे इसमें रिवीजन चाहिए ही नहीं, तो आपका तो टाइम वेस्ट हो रहा है ना। यस और नो? कोई बोलेगा नहीं सर मुझे राइट, uh, लेट्स से, uh, एक particular chapter sets functions and relation बहुत अच्छे से किया है सर मैंने। या हो सकता है कोई बोलेगा कि सर मुझे, uh, परम्यूटेशंस एंड कॉम्बिनेशन अच्छे से नहीं समझा था, तो वो टीचर तो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन को उतना ही टाइम देगा जो उसके दिमाग में है ना। तुम्हारा वो वीक एरिया है वो उसको थोड़ी पता है वो। यस और नो? वो तो किसी का वीक एरिया परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है, किसी का वीक एरिया हो सकता है कि स्टैटिस्टिकल डिस्क्रिप्शन ऑफ डेटा है। कोई बोल रहा है नहीं सर मुझे measures of central tendency dispersion formula याद नहीं है। इसलिए आपके पास ये नोट्स होना चाहिए, आप अपने अपने जो भी कुछ चैप्टर है उस पर फोकस कर सकते हो ना फिर बाद में। एंड आपके पास ये कंप्लीट, एंड आपको लगेगा सर इतने 400 पेजेस, साढ़े तीन सौ पेजेस के ऊपर हम लोग वन डे बिफोर एग्जाम पढ़ सकते हैं क्या? तो आंसर इज यस, पढ़ सकते हैं। ठीक है, आपको एक पेपर और दूसरे पेपर के बीच में एक दिन रहता है, अगर वो एक दिन का पढ़ाई उसके आगे पीछे का पढ़ाई काउंट करोगे तो आप आराम से 18 से 20 घंटा पढ़ सकते हो एक दो पेपर के बीच में। समझ में आ रहा है क्या आप? एंड वो 18 से 20 घंटे में क्यों नहीं होता है मेरे भाई, ये है या नहीं है? दो पे आपको यहां ये सब देखने के लिए सच्ची में कुछ इतना टाइम लगता है क्या यार, है या नहीं? चलो next, inverse ratio of inverse ratio of A is to B. तो आप बताओ ए इज टू बी का इनवर्स क्या है? B is to A, and उसका इनवर्स क्या है? ए इज टू बी। तो इनवर्स ऑफ इनवर्स मतलब एज वेल एज कुछ चेंज ही नहीं हो रहा है, तो क्या आंसर है बोलो? ए इज टू बी। अब अगला question, duplicate ratio of sub duplicate ratio of P is to Q. अब बताओ पी इज टू क्यू का सब डुप्लीकेट क्या आएगा? Square root of P is to square root of Q, and उसका डुप्लीकेट क्या आएगा? पी इज टू क्यू, मतलब स्क्वायर रूट करके स्क्वायर हुआ, वापस उधर ही पहुंचा ना फिर, मतलब ये पी इज टू क्यू। अब मेरे ख्याल से अगले क्वेश्चन का आंसर आप तुरंत दोगे मुझे। Triplicate ratio of sub triplicate ratio of M is to M is M is to N. Sub triplicate ratio of triplicate ratio of X is to Y is X is to Y. Sub duplicate ratio of duplicate ratio of U is to V is, मतलब स्क्वायर करके स्क्वायर रूट हुआ ना बाद में, तो आंसर तो U is to V ही रहेगा। यस और no? Next, find duplicate ratio of inverse ratio of five to seven. ये क्वेश्चन है, मतलब क्या बोल रहा है ये? Find duplicate ratio of inverse ratio of five to seven. तो आप बताओ, can I से question is duplicate ratio of, हाँ बोलो, सेवन इज टू फाइव। नहीं समझा आपको क्वेश्चन क्या था? Duplicate ratio of inverse ratio of five to seven. तो inverse ratio of five to seven लिख दिया ना मैंने, seven is to five. But seven is to five final answer है क्या? नहीं। Duplicate ratio of seven is to five का आंसर क्या है बोलो? Forty nine is to twenty five. Yes और no? Can I से आंसर इज सेवन का स्क्वायर इज टू फाइव का स्क्वायर? डुप्लीकेट मतलब स्क्वायर होगा ना बच्चों, यस और नो? तो seven is to five and forty nine is to twenty five ये दो अलग रेशियोज है बच्चों। आप ये मत समझो कि सिर्फ उसका फॉर्म चेंज किया है, ये डुप्लीकेट रेशियो रेशियो ही अलग रहता है, समझता है क्या? Next, find triplicate ratio of sub duplicate ratio of twenty five to forty nine. आप दे सकते हो आंसर? हाँ चलो बोलो फिर क्या है? Triplicate ratio of sub duplicate of this क्या होता है बोलो? फाइव टू सेवन। तो बोलो फाइव टू सेवन का ट्रिप्लिकेट क्या होता है फिर बताओ आप? फाइव का क्यूब इज टू सेवन का क्यूब। तो tell me is it one twenty five is to three forty three is the answer. One twenty five is to three forty three is the answer. Tough था बच्चों ये, तो आपको डुप्लीकेट ट्रिप्लिकेट ये सब समझा क्या? यस और no? Next, find compounded ratio of, find compounded. अच्छा आपको कंपाउंडेड रेशियो क्या होता है याद है क्या? क्या होता है compounded ratio? Product of antecedents is to product of all consequents is the compounded ratio. Product of all antecedents is to product of all consequent. चलो प्लीज यहां पे ध्यान दो, बाद में लिखो। Okay, find compounded ratio of, okay आगे क्या बोल रहा है? Duplicate ratio of two is to three. तो चलो एक काम करो, टू इज टू थ्री का डुप्लीकेट रेशियो बताओ मुझे। Four is to nine comma triplicate ratio of nine is to four. तो नाइन इज टू फोर का ट्रिप्लिकेट बताओ, seven twenty nine is to sixty four. Sub duplicate ratio of eighty one is to sixty four, हाँ बोलो, nine is to eight. And sub duplicate ratio of five hundred and twelve is to twenty seven, हाँ बोलो क्या है? सब डुप्लीकेट है बच्चों, उसका क्यूब, क्यूब रूट मत करो। फाइव हंड्रेड एंड ट्वेल्व तो क्या होगा ये बोलो? Under root five hundred and twelve is to under root twenty seven. Do you agree? Do you agree? Yes और नो? अच्छा अब ये जो रेशियो आए बच्चों, कितने रेशियो आपके सामने? चार रेशियो है ना, इन सबका क्या पूछा है उन्होंने? कंपाउंडेड रेशियो। क्या पूछा है? तो बोलो कंपाउंडेड रेशियो होता क्या है आप बताओ मुझे। प्रोडक्ट ऑफ ऑल एंटीसीडेंट्स, हाँ करो एंटीसीडेंट्स मल्टीप्लाई करो, four into 729 into 9 into under root 512, सही है क्या? एंड प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सिक्वेंस क्या है आप ही बताओ, बोलो जल्दी। 9 into 64 into 8 into under root 27। अब जितना सिंप्लीफाई हो सकता है उतना करो, बचा हुआ लिख दो। समझा कि मैं क्या बोल रहा हूं? बोलो क्या कैंसिल हो सकता है बताओ। ये 4 कट करके इसको 2 कर दूं नीचे, चलता है क्या? 729 डिवाइड बाय 9 का क्या आंसर आता है? इधर 81 आता है क्या? आता है कि नहीं? यस और नो? हाँ चलो करो। न्यूमरेटर में क्या आ रहा है बोलो? 81 इंटू 9 बराबर है ना? कितना आता है? 729 into under root 512 divided by, बोलो, इज इट 128 into under root 27। सही है बच्चों? टफ था क्या ये? You can write this answer. या तो आपको लगता है नहीं सर स्क्वायर रूट के अंदर ही आंसर लिखो, तो आप एक ऐसा कर सकते हो, 729 का स्क्वायर करो, 729 का स्क्वायर करो, किए क्या आप लोग? जो भी आया उसको 512 से मल्टीप्लाई करो, तो इज इट अंडर रूट, हाँ बोलो क्या आ रहा है वो? 2720 97792, 97792, ऐसे कुछ आया क्या? ऐसे कुछ आया क्या? क्या आया एक बार बताओ मुझे वापस। Two seven two seven two zero nine seven seven nine two divided by, हाँ वो एक काम करो, 128 का स्क्वायर करो, 128 का स्क्वायर किए क्या आप लोग? उसको 27 से मल्टीप्लाई करो, क्या आता है बोलो?
Four four two three six eight.
Four four two, four four two three six eight. This can be the simplest form. नहीं समझा आपको? स्क्वायर रूट के अंदर वापस 2 से डिवाइड करके वगैरह फॉर्म ला सकते हो आप, बट आपको समझा क्या, तरीका समझा क्या बताओ? वो तो अभी ऑप्शन में क्या दिया है उस पर डिपेंड करता है कहां तक लाए हो। समझा आपको ये? कंपाउंडेड रेशियो क्या होता है फिर बोलो? What is compounded ratio? Product of antecedents is to product of consequence is the compounded ratio. <clears throat> चलो आया देखो एक क्वेश्चन, सर ये बैच कब तक चलेगी? चालू तो होने दो पहले, ये कहीं है कि नहीं? मैं बोला था ना कि अपने यहाँ पे नालायकों की कमी नहीं है कुछ। इनका नाम होता है capital and bold C. C, C का फुल फॉर्म तो पता रहेगा ना, वो भी सादा सी नहीं, कौन सा? कैपिटल में एंड बोल्ड में विथ अ फॉन्ट ऑफ 100।
Okay, next, when four quantities A B C D are said to be in proportion, चार quantities A B C D proportion में है, ऐसा कब बोला जाता है? हाँ बोलो। If the ratio of first term to second term, मतलब if the ratio of A is to B is equal to ratio of third term to fourth term, ऐसा रहा तो four quantities are said to be in proportion. If A is to B is equal to C is to D, then A B C D are said to be in proportion, are said to be in proportion. If A is to B is equal to C is to D, then सही है बच्चों। अब बताओ क्या ना इसे, इसका मतलब A by B is equal to C by D रहा तो A B C D are in proportion, मतलब when AD is equal to BC, ABCD are said to be in proportion. And AD मतलब क्या है बोलो, A into D मतलब प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स। तो when product of extremes is equal to product of means, when product of extremes is equal to product of means, four quantities are said to be in proportion. When product of extremes is equal to product of means, four quantities are said to be in proportion. समझा क्या? अगर किसी को, आप में से किसी को ये ब्लू कलर वाले ही नोट्स का प्रिंट आउट चाहिए या वही चाहिए, वो रेड कलर वाला नहीं चाहिए, तो मैंने विनोद रेड्डी टेलीग्राम चैनल पे ये नोट्स डाल के रखे। विनोद रेड्डी टेलीग्राम चैनल पे अगर आप देखोगे तो वहाँ से डाउनलोड करके उसका प्रिंट ले लो आप, ठीक है। विनोद रेड्डी टेलीग्राम पे सर्च करो विनोद रेड्डी, आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल, उस पर ये नोट्स आप डाउनलोड कर लेना। चलेगा बच्चों, मैं क्या बोल रहा हूँ? यस, चलो। When four quantities are said to be in proportion, समझे आपको? When product of extremes is equal to product of means, quantities are said to be in proportion. Next, when four quantities A, B, C, D are said to be in, बोलो, continued proportion. When four quantities A, B, C, D are said to be in continued proportion, so if A is to B is equal to B is to C is equal to, then A, B, C, D are said to be in, are said to be in continued proportion. A, B, C, D are said to be in continued proportion. मैं और एक बार क्लैरिटी दे रहा हूं बच्चों, और एक बार कि आप ये बैच सिर्फ तब अटेंड करो जब अगर आपको सिर्फ मैथ्स पढ़ना है तो। समझ में आ रहा है क्या? आपको जिंदगी के रिलेटेड कोई भी क्वेरीज रहेंगे तो अपन स्पेशल उस पर लेक्चर रख सकते हैं। समझ में आ रहा है क्या आपको ये? बाकी कुछ भी है। एंड इनफैक्ट राइट, मेरा मुँह देख के, मेरा बातें सुन के ये तो आपको समझा ही रहेगा कि भाई ये, ये आदमी अपनी जिंदगी की प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर सकता। अगर सॉल्व कर सकता है तो दो चार मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करेगा।
बराबर है कि नहीं? आपको मेरी बातें सुन के कभी लगा क्या कि ये अपने को जिंदगी में सपोर्ट कर सकता है, मॉरल सपोर्ट देगा, इमोशनल सपोर्ट देगा? ऐसे लगा क्या कभी मेरे को देख के? अगर आपने 200 घंटे मेरा रेगुलर बैच किया है तो कभी लगा क्या आपको? आपको यही लगा रहेगा कि नहीं, अगर अपन प्रॉब्लम है तो उल्टा अपने को ये डिप्रेस करेगा, बराबर है कि नहीं? है कि नहीं? मैं सिर्फ क्या कर सकता हूं, मैथ्स, समझ रहा है? मुझे दो ही चीजें आती है, मैथ्स, कॉस्टिंग, बस खत्म। तीसरा चीज जो मुझे आता है वो आपके किसी काम का नहीं है, समझ में आ रहा है आपको? ये वो आपके किसी काम का नहीं है। आपके काम की दो ही चीजें, कौन सी? मैथ्स, कॉस्टिंग, दैट्स इट। समझ में आ रहा है क्या? बाकी किसी काम का नहीं है। फिर आप समझ रहे बच्चों, ये जो भी कुछ है आपके जिंदगी की प्रॉब्लम सॉल्व करने के की मेरी लायकी नहीं है, समझ रहे कि नहीं? ओके चलो करें कंटिन्यू बच्चों। If A is to be, क्योंकि आजकल लोगों का यूट्यूब पे फेवरेट शो हो चुका है, कोई भी लेक्चर में आएगा सर मुझे बहुत ही कैसे तो भी हो रहा है, कुछ तो बताओ ना। मैं बोलूंगा कि नहीं बच्चों, है कि नहीं, हारना नहीं है। बोलेगा हारूंगा, हारूंगा नहीं, सो गए, है कि नहीं? कोई फायदा नहीं है मेरे भाई, समझ रहा है? नौटंकी से कुछ भी नहीं होता है, समझता है क्या? सिर्फ अगर कुछ काम इजी करना है पढ़ाई करके होगा, समझ रहा है क्या? नहीं तो कुछ दिनों में तुम ये कोर्स छोड़ दोगे और तुम बोलोगे कि नहीं नहीं यार वो तो सब वो CA में स्कोप ही नहीं है कुछ। <coughs> ओके चलो, मैंने कुछ क्वांटिटीज दी है बच्चों आपको, और आपको बताना है कि वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है क्या, वो प्रोपोर्शन में है क्या। तो आप बताओ, 2, 16, 18, 54, tell me what is the ratio of first term to second term? 1 is to 3, 1 is to 3 है ना? 6 is to 18, ये 1 is to 3 है क्या? यस। 18 is to 54, वो 1 is to 3 है क्या? तो tell me are they in continued proportion? अच्छा कहना है अगर वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है तो वो प्रोपोर्शन में तो रहेंगे ही, बट अगर वो प्रोपोर्शन में है तो जरूरी नहीं है कि वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में हो। Very good. Next, 3 8 12 32, what is the ratio of first term to second term? 3 is to 8. What is the ratio of third term to fourth term? 3 is to 8. Third to fourth, 3 is to 8, दोनों को 4 से डिवाइड करो आप, 3 is to 8 है वो। Tell me are they in proportion? Yes. Are they in continued proportion? Answer is no, क्योंकि सेकंड एंड थर्ड टर्म का रेशियो तो अलग है कंप्लीटली, 8 is to 12, या 2 is to 3 है वो तो। नेक्स्ट 8 24 96 288, अब बताओ are they in proportion? What is the ratio of first term to second term? 1 is to 3. Second is to third, 1 is to 4. नहीं समझा आपको ये। And third is to fourth, 1 is to 3. तो tell me are they in continued proportion? No. Are they in proportion? Yes. आप दोनों जगह यस बोल रहे थे, गड़बड़ हो रही थी, समझा ना? 24 is to 96, वो तो 1 is to 4 है ना बच्चों, है या नहीं?
कुछ जा रहा है क्या दिमाग में बेटा? नेक्स्ट 8 5 80 45। आप बताओ प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स कर लो, 8 इंटू 45 करो आप, 8 इंटू 45 एंड 5 इंटू 80, दोनों का आंसर सेम आ रहा है क्या? 8 इंटू 45 कितना है बताओ मुझे? 360 एंड 5 इंटू 80 कितना है? तो they are they in proportion? No. And proportion में नहीं है तो ऑब्वियसली कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में भी नहीं है। नेक्स्ट 4 6 9 13.50, टेल मी 4 इज टू 6 का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या है? 2 इज टू 3। 6 इज टू 9 का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या है? 2 इज टू 3। 9 इज टू 13.50 का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या है? 2 इज टू 3 है। आप two, nine is to thirteen point five zero, two is to three है क्या जानना बहुत सिंपल है। 9 को 2 से डिवाइड करो, 3 से मल्टीप्लाई करो, करो 9 डिवाइड बाय 2 इंटू 3, 13.50 है, मतलब ये टू इज टू थ्री है, है या नहीं? तो tell me are they in continued proportion? Yes. Are they in proportion? Yes. And continued proportion में है मतलब प्रोपोर्शन में तो रहेगा ही ना। वापस मैं बताऊं, कभी फ्रैक्शन में आया एंड आपको थोड़ा डाउट है कि भाई ये टू इज टू थ्री है कि नहीं, तो क्या करने का, पहले नंबर को 2 से डिवाइड करो और 3 से मल्टीप्लाई करो एंड सेकंड नंबर आया तो सच्ची में वो टर्म टू इज टू थ्री के रेशियो में है, है या नहीं? Next, when three quantities are said to be in proportion, answer दो, when three quantities are said to be in proportion, बोलो if A is to B is equal to B is to C, then A B C are, बोलो मेरे भाई, said to be in proportion. A B C are said to be in proportion. If A is to B is equal to, बोलो, B is to C, that is, can I say when A by B is equal to B by C, that is, बोलो, B square is equal to AC. ऐसा रहा तो ABC are said to be in proportion. And याद रखो बच्चों, तीन क्वांटिटीज प्रोपोर्शन में है मतलब ही वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में रहते हैं। पता है क्या आपको ये? ABC are in proportion means they are in continued proportion. ABC proportion में है मतलब ही वो कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है, समझा क्या? बट आप बताओ चार क्वांटिटी के केस में ऐसा हो सकता है क्या? नहीं। चार क्वांटिटीज प्रोपोर्शन में है मतलब कंटिन्यूड प्रोपोर्शन में है क्या? नहीं। But if four quantities are in continued proportion then they are in proportion. But if four quantities are in proportion it is not necessary that they are in continued proportion. Just एक माय एग्जाम नोट्स में यहाँ पे लिखो, लेट अस से समझो है 330, ध्यान दे रहे हो क्या बच्चों? फाइव फाइव हंड्रेड या तो 550 कर दो, 5 एंड 50। अब बताओ ये चार क्वांटिटीज प्रोपोर्शन में है क्या?
प्रपोर्शन में है क्या ये? What is the ratio first term to second term? One is to ten. Third is to fourth, one is to ten. But ये कंटिन्यूड प्रपोर्शन में है क्या? नहीं है। तो कहना है इसे आर इन, आर इन बोलो proportion but not in, not in continued proportion, not in continued proportion. अब बताओ three thirty three hundred, three thirty three hundred. अब बताओ are they in proportion? What is the ratio first term to second term? One is to ten. Second is to third, तो they are in proportion as well as in, तो तीन टर्म के केस में proportion and continued proportion is one and the same. Are in, बोलो मेरे भाई, प्रोपोर्शन और कंटिन्यूड प्रपोर्शन। तो तीन टर्म के केस में तुम प्रपोर्शन बोलो, कंटिन्यूड प्रपोर्शन बोलो, it is one and the same. <clears throat> क्या लगता है आपको, ये एक घंटा भर से अपन कंटिन्यू कर रहे हैं, क्या लगता है होगा क्या कुछ रिवीजन? ऐसा फील आ रहा है क्या कुछ? या अभी एक घंटा भर मैंने आपको how this batch is going to be useful वो बताया होता तो ज्यादा बेटर होता ना, है कि नहीं? How this batch is going to be useful for all of you. हाँ, आप सबकी मैं जिंदगी चेंज कर दूंगा, ये बैच चेंज कर देंगे सब कुछ, वो घंटा भर बताएंगे, वो बेटर रहता है क्या? Okay, if A B C D are in proportion, if A B C D are in proportion, A B C D proportion में है मतलब A by B is equal to C by D, correct है? उस तो ये है कुछ properties of proportion. Then as per invertendo can I say B by A must be equal to, हाँ बोलो, डी बाय सी। बट याद रखो ए बाय बी एंड ये जो आया बी बाय ए ये सेम नहीं रहेगा, but B by A will be equal to बोलो डी बाय सी। <clears throat> मतलब it is not equal to A by B. Are you understanding this? Next componendo क्या होता है? एज पर कंपोनेंडो बोलो, A plus B divided by B must be equal to बोलो C plus D divided by D, अरे डिवाइडेड बाय सी माइनस डी, सही है। नेक्स्ट अल्टरनेंडो, हाँ बोलो क्या होता है alternendo? A by C must be equal to B by D. मैं वापस बता दूं आपको exactly same to same note चाहिए, सेम फॉन्ट सेम पॉइंट्स, तो आप विनोद रेड्डी टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर दो। समझा क्या मैं क्या बोल रहा हूं? ओके चलो, एडेंडो क्या होता है? ये लास्ट के दो प्रॉपर्टीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एडेंडो, एडेंडो में हाँ बोलो A by B is equal to बोलो मतलब जो भी आने वाला है अभी that is equal to A by B only, and this will be equal to बोलो A plus C divided by B plus D. This is addendo. याद रहेगा क्या बच्चों? इसमें ये इस प्रॉपर्टी का स्पेशलिटी क्या है समझा ना? ये जो आया A plus C divide by B plus D, that is equal to A by B only, that is equal to A by B only. जो कंपोनेंडो डिविडेंडो में कहीं पे भी ऐसा नहीं है, दिख रहा है क्या आपको? एंड चलो बोलो एज पर सबट्राहेंडो, जल्दी बताओ, A by B is equal to is equal to A minus C divided by, can I say is equal to C minus A divided by D minus B. कोई फर्क नहीं पड़ता, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को दोनों को माइनस वन से मल्टीप्लाई किया समझो, तो यही आएगा ना वो, यस और नो? ये क्या है? सबट्राहेंडो। क्या है ये? Subtrahendo. I hope you are getting my friends, yes और नो? ओके, जस्ट एक एग्जांपल आपकी क्लैरिटी के लिए दिया है। If A by B is equal to C by D is equal to E by F is equal to G by H is equal to I by J is equal to K, ऐसा है समझो, then K is equal to K मतलब obviously K is equal to A by B only, yes और नो? तो K can be equal to, सुन रहे हो कि मेरे भाई, A plus C plus E plus G plus I divided by, बोलो क्या आएगा आप बताओ, B plus D plus F plus H plus, and अगर कोई बोलेगा कि whether is equal to A by B, तो obviously yes this equal to A by B, क्योंकि this obviously everything is equal to K only, yes और नो? कुछ जाता है क्या दिमाग में? अच्छा कोई बोलेगा कि इज इक्वल टू ऐसे चलेगा क्या बताओ? ओके, समझो मैंने लिखा है यहां पे ए प्लस सी की जगह कर दिया three C plus five E plus eight G plus ten I, ऐसे चलता है क्या? तो डिवाइड बाय क्या करना पड़ेगा? हाँ बोलो, B plus three D plus five F plus eight H plus ten J. क्या फर्क पड़ता है मेरे भाई, आप बताओ। आपको लग रहा है सर ऐसे कैसे आया लेकिन वो टेन, तो मुझे बताओ वो I divide by J is equal to ten I divide by ten J, नहीं समझा आपको ये, ten I divide by ten J. अच्छा वो A by sorry C divide by D, C divide by D is equal to three C by three D, तो मैंने अगर ऊपर थ्री सी कर दिया तो नीचे भी तो थ्री डी है ही ना, तो it's one and the same. Are you getting my friends? Okay, and as per subtrahendo जो मैं लिख रहा हूं वो करेक्ट है क्या आप मुझे बताओ बच्चों? एडेंडो सबट्राहेंडो दोनों, सबट्राहेंडो एंड एडेंडो एक काम करते हैं, दोनों मिक्स करके मैं बताता हूं। जो मैंने लिखा वो सही है क्या बताओ? के इज इक्वल टू, ध्यान दे रहे हो बच्चों, Five A plus ten B minus eight E minus sixteen G minus twenty five I divided by, हाँ बताओ डिवाइड बाय क्या रहेगा? हम्म, बोलो। Five B plus ten D minus eight F minus sixteen H minus twenty five J, and obviously this is equal to A by B only, this is equal to C by D only, obviously this is equal to K. समझ रहा है कि आपको ये? तो एडेंडो सब्ट्राहेंडो आपको एट ए टाइम यूज करते आना चाहिए बच्चों। समझ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? यस और नो? नेक्स्ट पॉइंट नंबर 32, ध्यान है सबका इधर? ध्यान है? क्या बोल रहा है? If A by three is equal to B by four is equal to C by seven, then find the value of. Okay, अब ये एडेंडो सब्ट्राहेंडो यूज करके भी सॉल्व कर सकते हैं, बट मैं आपको डायरेक्टली शॉर्टकट से बताऊं अभी ये, तो आप बताओ A by three is equal to क्या दिया है उन्होंने, जल्दी बताओ। B by four is equal to, and दो मिनट के लिए मान लो कि इज इक्वल टू के है, चलता है क्या ऐसे? तो बोलो ए इज इक्वल टू क्या रहेगा, जल्दी बताओ। ए इज इक्वल टू क्या रहेगा? Three K. B is equal to क्या रहेगा? Four K. C is equal to क्या रहेगा? अब बताओ बच्चों, उन्होंने क्वेश्चन पूछा था four A plus two B minus three C divided by five B, divided by बोलो फाइव बी, इसका आंसर क्या रहेगा? Four A, four into A कितना है बताओ? थ्री के, तो फोर इंटू थ्री के क्या आया? Twelve K, plus two B, two B मतलब कितना? एट के, थ्री सी मतलब कितना? Twenty one K, divide by five B, five B मतलब ट्वेंटी के। तो टेल मी ट्वेंटी के माइनस ट्वेंटी वन के क्या आंसर आता है बोलो? माइनस के, माइनस के आता है ना? यस और नो? माइनस के आ रहा है कि नहीं? डिवाइड बाय क्या है बोलो? ट्वेंटी के, तो के के कैंसिल हुआ क्या? Minus one by twenty is answer, minus one divide by twenty is the answer. Tough था बच्चों ये, minus one by twenty is answer. अब कोई इज इक्वल टू के की जगह इज इक्वल टू एम लिखता तो क्या आंसर अलग आने वाला है क्या? लास्ट में एम कैंसिल हो जाता, आंसर तो यही आता ना, minus one by twenty. Do you agree? Next, find fourth proportional to eight, twelve and twenty. Eight, twelve, twenty का फोर्थ प्रोपोर्शनल आपको बताना है। तो समझो ये एट, ट्वेल्व एंड ट्वेंटी का फोर्थ प्रोपोर्शनल एम है। फोर्थ प्रोपोर्शनल क्या है? एम। तो अपने को एम का वैल्यू फाइंड करना है बच्चों, यस और नो? तो बोलो अगर ये फोर्थ प्रोपोर्शनल फाइंड करना है, therefore eight M is equal to क्या आएगा बोलो? ट्वेल्व इंटू ट्वेंटी। कौन सा फॉर्मूला यूज किया मैंने? Product of extremes is equal to product of means, yes और नो? चलो मैं यहां पे लिख देता हूं, product of extremes is equal to product of means. Product of extremes is equal to product of means. सही है बच्चों? तो आप बताओ m is equal to क्या आ रहा है? 12 into 20 करो 240 divide by 8, whether answer is 30, whether m is equal to 30, m is equal to 30 is the answer my friends. Next, find the mean proportional to 9 comma 25. 9 comma 25 का mean proportional find करना है। तो आप बोलो, समझो 9 and 25 का mean proportional m है बच्चों, तो अपने को m का ही वैल्यू फाइंड करना है ना फिर। तो बोलो क्या रहेगा फिर, m square is equal to 9 into 25 which is equal to 225. Therefore m is equal to 15. So what is the mean proportional of 9 and 25? 15 is answer. <coughs> Yes or no? Next, four quantities जो दिए उन्होंने 35, four quantities proportion. आपको लग रहा है कि ये एमसीक्यू ही सॉल्व कर रहे हैं, उसका एडवांस पार्ट सॉल्व कर रहे हैं हम लोग, इनफैक्ट समझ रहा है क्या आपको ये, इससे ये एमसीक्यू ही है, समझ रहा है क्या आपको ये? अच्छा बताओ, ये फोर क्वांटिटीज प्रोपोर्शन में है चार, समझा क्या आपको ये? And find the value of k पूछा है, find the value of k। तो आप बताओ यहां पे 63 इंटू 8 पहले कितना आता है बताओ, 63 into 8 504, is it equal to 9k? Yes और नो? तो 504 डिवाइड बाय 9 का क्या आंसर है? तो whether k is equal to 56। आप कर सकते हो बच्चों क्वेश्चन सॉल्व। चलो बताओ next, what is product of, uh, extremes 58 into 85? 58 into 85, 4930, सही है क्या? Is equal to product of means कितना है? माइनस एटी फोर के ना, सही है क्या? तो 4930 डिवाइड बाय 84 का आंसर is
Eight point six nine zero four.
minus fifty eight point six nine zero four seven six, ऐसे कुछ है क्या आंसर है या नहीं? चलो next, product of means is it 120 K is equal to 98 into 36, is it 3528? तो 3528 divide by 120, answer is k is equal to 29.40, k is equal to 29.40, सही है क्या भाई? चलो नेक्स्ट, प्रोडक्ट ऑफ एक्सट्रीम्स क्या है बताओ, 63 into 3 minus 189 k is equal to 86 into 25, 2150, तो 2150 डिवाइड बाय 189 का आंसर इज Answer is minus eleven point three seven five six six, minus eleven point three seven five six six is answer. Tough है बच्चों ये। Four quantities are in proportion, तो you can get the value of k और नॉट। समझता है कि आपको ये? ओके, अब हम कुछ रूल्स ऑफ इंडाइस, आपको लग रहा है कि सर फिर रेशियो प्रोपोर्शन खत्म हो गए क्या? आप देखोगे मैं रेशियो प्रोपोर्शन इंडाइसेस लॉग का बेसिक दिया, फिर वापस चारों के क्वेश्चन भी दिए बहुत सारे, ऐसा नहीं कि एक वैरायटी के, समझता है क्या? बट आपको पेशेंस रखना पड़ेगा ना। यहाँ पे देखो अपन पेज पांच छह पेज कंप्लीट किया अभी तक सिर्फ, समझ रहा है क्या? ऐसे 380 पेजेस है इसमें, समझ रहा है क्या? मतलब कितना वैरायटी कवर होगा आप समझ सकते हो। एंड ये, ये इतने सारे क्वेश्चंस अपन सॉल्व करके एग्जाम को जाना है, समझ रहा है क्या? सॉल्व करके रिवाइज करके, रोज उठ के अपन ये नहीं पूछेंगे कि मैं रिवाइज कैसे करूं, कैसे रिवाइज करते, मैं रेगुलर बैच में बहुत बार बताया कैसे करते, बुक लेने का और पढ़ने का, या बुक ब्लैंक बुक लेके सॉल्व करके अपन कंप्लीट कर सकते। कैसे CA बन सकते? पढ़ के, एग्जाम दे के, लिख के, है या नहीं? अपन Instagram पे नहीं बन सकते ना अनफॉर्चुनेटली CA, क्या बन सकते हैं? रोज रील देख के अपन नहीं बन सकते ना, कैसे CA बनते इसके रील देख के, है कि नहीं? चलो रूल्स ऑफ इंडाइसेस, ए का पावर m इंटू ए का power n is equal to क्या रहता है आप ही बताओ? ए का power m plus n. Basic basic rules पता होना चाहिए आपको। फिर नेक्स्ट, ए का पावर m डिवाइड बाय ए का power n is equal to A का power m minus n, very good. Next, A का पावर m ब्रैकेट का पावर n इज ए का power m n, m into n, rules याद है सभी? नेक्स्ट, ए का power minus m is equal to one upon A का पावर m, सही है। ए बी का power m is equal to बोलो ए का पावर m इंटू बी का पावर m, <coughs> सही है। A divided by B bracket का power m is equal to A का power m divided by, but अगर एग्जाम में ए डिवाइड बाय बी की जगह एक्स डिवाइड बाय वाई आए तो out of syllabus. Next, A का power one by m is equal to क्या रहता है? M root of A, A का पावर वन बाय एम है, is m root of A. Next, A का पावर एम ब्रैकेट का पावर एन ब्रैकेट का power P is equal to A का पावर क्या रहेगा बोलो? एम एन पी रहेगा कि नहीं? नेक्स्ट, ए का power m by n, can I write it as, आप बताओ मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? ए का पावर एम ब्रैकेट का पावर वन बाय एन, लिख सकता हूं क्या? अरे m into one by n, m by n ही हुआ ना। And can I say this is nth root of a का power m, nth root of a का पावर m, सही है। नेक्स्ट, इफ ए का power x is equal to a का power y, then x is equal to y. Next, a का power m is equal to b का पावर m, देन क्या ये दो अलग अलग क्या है समझा ना, एक जगह बेस सेम है, एक जगह पावर सेम है, समझा आपको ये? तो ये छोटे मोटे रूल्स याद रहेंगे क्या इंडाइसेस के या नहीं याद रहेंगे क्या? अच्छा बताओ एक और एक ट्वेल्थ यहां पे मुझे बताओ, ए का power minus one by m is equal to क्या रहेगा? वन अपॉन बोलो ए का पावर वन बाय एम रहेगा कि नहीं? अरे माइनस वन बाय एम नीचे आके वन बाय एम बन जाएगा ना वो। And can I say this is equal to one upon बोलो एम रूट ऑफ ए। अरे वही ऊपर के ही रूल्स है, दो rules at a time use किया मैं, समझ रहा है क्या आपको ये? पहले तो माइनस वन बाय एम नीचे आके वन बाय एम बन जाएगा ना, and power one by m है मतलब इट्स एम रूट, समझा आपको ये? तो ये रूल्स ऑफ इंडाइसेस याद रहेंगे क्या इतने? ये बेसिक रूल्स याद रहेंगे क्या? पक्का बच्चों? ओके नेक्स्ट देखो कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है, करने के लिए बोल रहा है अभी। टू एक्स का power one by two into three x का power minus one is equal to how much when x is equal to four, when x is equal to four. चलेगा करना इतना सॉल्व? चलो अभी अभी इस लेक्चर में अपन सिर्फ फोर्टी तक करेंगे, उसके बाद ब्रेकफास्ट का ब्रेक लेंगे, चलेगा? फोर्टी तक कंप्लीट कर लेते, चलेगा क्या? ओके, टू एक्स का power one by two into three x का power minus one is how much when x is equal to four. तो बोलो क्या रहेगा ये? टू इंटू, हाँ बोलो फोर का power one by two into बोलो थ्री इंटू फोर का पावर, यहां तक समझा? तो बोलो इज इट टू इंटू फोर का पावर वन बाई टू कितना आता है? टू। कैसे? फोर का square root, very good. Into क्या है बोलो? थ्री इंटू फोर का पावर माइनस वन मतलब क्या बोलो? वन बाय फोर। तो टेल मी ये टू टू फोर एंड ये फोर कैंसिल हुआ क्या? तो क्या आंसर है? फाइनल आंसर इज थ्री। टफ है ये, टफ है ये, with the final answer is three. Next बोलो सिक्स बाय टू का क्या आंसर आता है पहले तो बताओ। थ्री। टेल मी ए का पावर क्या रहेगा?
वन माइनस टू, नहीं समझा शायद आपको। बी का पावर क्या रहेगा? Two minus one, and C का पावर थ्री माइनस एट। तो इसका क्या आंसर हो सकता है बोलो? थ्री ए का पावर माइनस वन इंटू बी का पावर वन इंटू सी का पावर। इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि आप ही बताओ मुझे, three B, three B divided by A into C का पावर फाइव, ऐसे लिख सकता हूं क्या बताओ आप? या अगर ऑप्शन में थ्री इंटू ए का पावर माइनस वन इंटू बी का पावर वन इंटू सी का पावर माइनस फाइव रहा तो भी चल सकता है। यस और नो? नेक्स्ट, 64 into cube root of 128 divided by fifth root of 512। सब लोग प्लीज अच्छे से ध्यान दो बच्चों, बस दो क्वेश्चन अपने को सॉल्व करना है, उसके बाद ब्रेक लेंगे अपन, चलेगा? एंड ऐसे अपन छोटे-छोटे लेक्चर्स ही वन एंड हाफ आवर्स के रेंज के लेक्चर्स लेंगे अपन, और ऐसे एक अराउंड 30 लेक्चर्स के आसपास मुझे लगता है कि we should be in a position to complete this book. चलेगा बच्चों? बट अब तुम्हारे पास सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये सारे लेक्चर्स अटेंड करे, है या नहीं? ये सारे लेक्चर्स अटेंड करे, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना कि सर मैं ये लेक्चर करूंगा तो होगा क्या, बराबर है कि नहीं? ये सबसे आपका टिपिकल फेवरेट क्वेश्चन है कि नहीं? सर ये लेक्चर हो गया करूंगा तो होगा क्या? होगा, करना पड़ेगा, अब कुछ क्वेश्चन ही नहीं बचा, है कि नहीं? नेक्स्ट, 64 मतलब 2 का पावर 6 है क्या बच्चों? अच्छा, 128 2 का पावर 7 है क्या? एंड उसका क्यूब रूट मतलब वन बाय थ्री, नहीं समझा शायद आपको, यस और नो? उसके बाद 512 जो है इज इट 2 का पावर 9? 512 मतलब क्या होता है? 2 का पावर 9, ध्यान है क्या सबका? एंड इसका पावर क्या रहेगा फिर बोलो? वन बाय फाइव। तो आप बताओ वेदर फाइनली इट इज 2 का पावर 6 इंटू 2 का पावर बोलो सेवन बाय थ्री इंटू 2 का पावर नाइन बाय फाइव। तो finally can it be written as 2 का पावर, हाँ बोलो क्या रहेगा, seven sorry six plus seven by three minus nine by five. Yes और नो? आप बताओ इसको फर्दर सिंप्लीफाई कर सकते हो क्या आप? तो टेल मी इज 2 का पावर, एक काम करता हूं इधर डिनोमिनेटर 15 ले लेता हूं, चलेगा क्या? चलेगा क्या? तो बोलो न्यूमरेटर क्या रहेगा, बोलो जल्दी, 90 प्लस 35 माइनस 27, ये करने आता है क्या आपको? ये करो, 90 प्लस 35 माइनस 27 कितना आता है? 98। तो the final answer of this question is, बोलो क्या रहेगा फाइनल आंसर?
Final answer क्या रहेगा इस क्वेश्चन का बोलो? 2 का power 98 by 15। Do you agree? 2 का पावर 98 बाय 15 आंसर है क्या? अच्छा ये डिवाइड बाय 15 कैसे लिया समझा क्या भाई? 2 का पावर 98 बाय 15 आंसर है, समझ रहे क्या? और can I say answer of this question is fifteenth root of 2 का पावर 98, fifteenth root ऑफ 2 का पावर 98 कैन बी द आंसर। सही है? यस और नो? नेक्स्ट क्या क्वेश्चन है बोलो? 4x का power minus one divide by x का power minus one by three. करना है क्या सवाल ये? करना है क्या बोलो? क्या रहेगा ये? 4 एज इट इज, क्या रहेगा फिर बोलो? x का power minus one plus one by three, plus कैसे हुआ one by three? Yes, 4 into x का power minus one plus one by three, समझा क्या आपको यहां तक? प्लस कैसे हुआ one by three? Minus minus one by three. तो टेल मी, ये 4 as it is, x as it is, one by three minus one क्या आता है? माइनस टू बाई थ्री। और इसका सिंपलेस्ट वर्जन क्या हो सकता है और बोलो? फोर डिवाइड फोर डिवाइडेड बाय x का पावर टू बाई थ्री। और इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं क्या? 4 divided by cube root of x square. Option में ऐसे रहा तो भी चलेगा ना? 4 divide by cube root of x square. यहां तक समझे क्या बच्चों? टफ था क्या ये? तो ये पॉइंट नंबर 40 तक डन। तो अब इस लेक्चर के लिए रुक जाए हम यहां पे। तो जो लोग ऑनलाइन अटेंड कर रहे हैं 15-20 मिनट्स के बाद ब्रेकफास्ट करके ज्वाइन कर लो मेरे भाई, ठीक है? नेक्स्ट लेक्चर के लिए ये स्ट्रीम बंद हो जाएगा अभी, एंड नेक्स्ट लेक्चर के लिए ज्वाइन हो जाओ आप। चलो, see you in 20 minutes my friends, thank you.